ठीक है। हेलो स्टूडेंट्स, मैं प्रवीण कुमार RUKMINI PRAKASHAN की ओर से डीआरडीओ के क्वेश्चन गाइड के साथ, और डीआरडीओ के लिए जो क्वेश्चन गाइड है उसके टेस्ट सीरीज फर्स्ट के सामान्य जानकारी के जो क्वेश्चंस हैं उनको मैं डिस्कस करूंगा। तो डीआरडीओ के लिए जो क्वेश्चन गाइड है, टेस्ट सीरीज का जो क्वेश्चन गाइड है, उसके टेस्ट सीरीज वन के सामान्य जानकारी वाले भाग के साथ। इसमें क्वेश्चन पहला है सामान्य जानकारी में, टेस्ट सीरीज वन का सामान्य जानकारी में पहला क्वेश्चन जो है वो इकतीस छत्तीस नंबर पर है। और पहला क्वेश्चन है, हरे रंग का पदार्थ जो पौधों में प्रकाश संश्लेषण करता है वह निम्नांकित में कौन है? हरे रंग का पदार्थ जो पौधों में प्रकाश संश्लेषण करता है वह निम्नांकित में कौन है? ऑप्शन ए है क्लोरोफिल, बी है क्लोरोप्लास्ट, सी है क्लोरोफॉर्म और डी इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर ए होगा क्लोरोफिल। क्लोरोफिल पिगमेंट है और क्लोरोफिल पिगमेंट क्लोरोप्लास्ट में होता है, लेकिन यहाँ पूछ रहा है हरे रंग का पदार्थ, तो क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट में क्लोरोफिल होता है, तो पदार्थ जब पूछ रहा है, उस पिगमेंट को पूछ रहा है तो क्लोरोफिल होगा। हरे रंग का पदार्थ जो पौधों में प्रकाश संश्लेषण करता है वह निम्नांकित में कौन है? क्लोरोफिल। तीन प्लास्टिड्स होते हैं, क्लोरोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट और लिकोप्लास्ट। तो इसमें क्लोरोप्लास्ट में क्लोरोफिल पिगमेंट होता है जो प्रकाश संश्लेषण में आवश्यक पिगमेंट है। तो प्रकाश संश्लेषण, हरे रंग का पदार्थ जो पौधों में प्रकाश संश्लेषण करता है वो निम्नांकित में कौन है? क्लोरोफिल। तो 36 का आंसर हम लोग का ए होगा, 36 का आंसर ए होगा और क्लोरोफिल। दूसरा क्वेश्चन है, साइलेंट वैली या मूक घाटी किस राज्य में स्थित है? Silent valley, silent valley option है तमिलनाडु, गोवा, जम्मू कश्मीर, केरल। तो साइलेंट वैली गोवा में, साइलेंट वैली साइलेंट वैली या मुख्य घाटी किस राज्य में अवस्थित है? तो ऑप्शन है तमिलनाडु, गोवा, जम्मू कश्मीर, केरल। साइलेंट वैली केरल में है, तो आंसर इसका डी होगा, साइलेंट वैली केरल में है। और केरल में ये जो क्षेत्र है वो जैव विविधता के लिए, जैव विविधता के लिए विशेष रूप से जाना जाता है। तो साइलेंट वैली केरल में, साइलेंट वैली केरल में, और ये सैंतीस का आंसर हो जाएगा डी, साइलेंट वैली केरल में। और ये जो क्षेत्र है केरल के पलक्कड़ जिले में है और ये जैव विविधता के लिए, यहाँ पर आप एक चीज़ जान लीजिए कि जिस तरह का <clears throat> इक्विटोरियल नेचुरल रीजन में विषुवत रेखा के आसपास जैव विविधता अधिक मिलता है, उस तरह की जैव विविधता अगर भारत में कहीं देखने को मिले ज़्यादा तो वो केरल क्षेत्र में है। तो ये भी क्वेश्चन कभी-कभी आता है कि विषुवत रेखीय जो प्राकृतिक प्रदेश या विषुवतीय प्राकृतिक प्रदेश, विषुवतीय प्राकृतिक प्रदेश के अन, के रूप में उसी तरह की जैव विविधता भारत में कहाँ अगर ऑप्ट करना हो तो वहाँ पर केरल क्षेत्र होगा। और साइलेंट वैली कहाँ पर? केरल क्षेत्र में। और केरल के पलक्कड़ जिला है वहाँ पर साइलेंट वैली। और ये साइलेंट वैली कहाँ है अगर बात हो तो केरल क्षेत्र में कहाँ पर, तो नीलगिरी की पहाड़ी, नीलगिरी की पहाड़ी क्षेत्र में, नीलगिरी में। तो यहाँ देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन अड़तीस नंबर, अड़तीस नंबर को क्वेश्चन है, गोवा किस नदी पर अवस्थित है? गोवा किस नदी पर अवस्थित है? तो गोवा किस नदी पर अवस्थित? तो मांडोवा नदी है, जो बी आंसर होगा। तो अड़तीस का आंसर आपका बी होगा, मांडोवा नदी। गोवा किस नदी पर अवस्थित है? मांडोवा नदी। और ऑप्शन में है नर्मदा, बी में है मांडोवा, सी में है तापी नदी और डी में है पेन्नार नदी। तो आंसर हमारा हो गया गोवा किस नदी पर स्थित है? मांडोवा नदी, जो बी ऑप्शन है, सॉरी डी लिखा गया यहाँ पर, अड़तीस का ऑप्शन ये बी है, मांडोवा नदी, बी मांडोवा नदी। तो गोवा किस नदी पर स्थित है? मांडोवा नदी। और भी कुछ नदी दिया है, नर्मदा, तापी, पेन्नार। तो नर्मदा और तापी ये दो नदियां हैं प्रायद्वीपीय भारत की, जो पूरब से चलते हुए पूरब से पश्चिम की ओर चलती हैं। तो पूरब से पश्चिम की ओर चलने वाली प्रायद्वीपीय भारत की कौन नदी है? तो नर्मदा और तापी। ये खास करके ये भी क्वेश्चन पूछता है। तो नर्मदा और तापी जो प्रायद्वीपीय भारत की दो नदियां जो पूरब से पश्चिम की ओर जिनका बहाव, और बाकी जो प्रायद्वीपीय भारत की नदियां हैं वो पश्चिम से पूरब की ओर, पश्चिम से पूरब की ओर। ये एक महत्वपूर्ण चीज है कि अधिकांश प्रायद्वीपीय भारत की नदियां पश्चिम से पूरब की ओर बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। दो नदियां नर्मदा और तापी जो पूरब से पश्चिम की ओर चलती हुई अरब सागर में, तो ये नर्मदा तापी। यहां पर क्वेश्चन खैर दूसरा था, क्वेश्चन था गोवा किस नदी पर है, तो वो सिंपल सा है मंडोवा नदी पर। अब है तो नर्मदा और तापी ये दक्षिण भारत की दो नदियां, जो ऑप्शन पे थोड़ा मैं बात कर लूं, जो पूरब से बहते हुए पश्चिम की ओर, और एक नदी है पेन्नार नदी। ये पेन्नार नदी जो है वो कर्नाटक में, पेन्नार नदी कर्नाटक में, लेकिन आप कंफ्यूज नहीं कीजिएगा, इसी तरह का एक नाम है पेरियार, और पेरियार नदी केरल में। तो पेन्नार नदी कर्नाटक में और पेरियार नदी पेन्नार जो दिखा लिखा हुआ है पेन्नार ये कर्नाटक में, और पेरियार जो है वो केरल में। मैं लिख दे रहा हूं पेन्नार, पेन्नार नदी है ये कर्नाटक में, कभी-कभी कंफ्यूजन हम देखते होता है इसलिए। और पेरियार जो नदी होगा ये होगा केरल में। खैर क्वेश्चन है कि गोवा किस नदी पर, तो मंडवा नदी पर। आगे हम लोग देखते हैं शुष्काक्षी कोश का मनुष्यों में प्रकोप किस विटामिन की कमी से होता है, तो ये विटामिन डी की कमी से, सूखा रोग विटामिन डी की कमी से, विटामिन डी की कमी से। और विटामिन डी का केमिकल नेम जो होता है, रासायनिक नाम कैल्सीफेरॉल होता है, कैल्सीफेरॉल के कमी से या विटामिन डी की कमी से, विटामिन डी का केमिकल नेम कैल्सीफेरॉल। अन्य भी विटामिनों का केमिकल नेम याद रखिएगा, रासायनिक नाम याद रखिएगा। तो उनचालीस का आंसर बी होता है, उनचालीस का आंसर हुआ बी। ऑप्शन फिर से हमको देख लेने दीजिए, हाँ B, vitamin D option B में, ठीक है। नेक्स्ट चालीस नंबर क्वेश्चन, प्रोटीन ऊर्जा कुपोषण का परिणाम, यानी प्रोटीन की कमी से निम्न में या उसका कुपोषण यानी भोजन में अगर प्रोटीन की मात्रा कम मिल रही है तो किस रोग की संभावना, किस डिसऑर्डर की संभावना होगी, किस रोग की संभावना होगी, तो वो एक है रोग मरास्मस, मरास्मस जिसमें शारीरिक विकास रुक जाता है। तो प्रोटीन आप जानते हैं कि सेल के बिल्डिंग में, ग्रोथ में सबसे ज़्यादा जरूरी किसका होता है, प्रोटीन का। तो प्रोटीन की कमी से उसके कमी से या उसके कारण जो कुपोषण होता है उससे कौन सा रोग की संभावना रोग होता है, बल, उसमें एक लिखा हुआ है बल क्षय, और उसी वो रोग का नाम है मरास्मस, मरास्मस। और मरास्मस रोग में क्या होगा कि ग्रोथ रुक जाता है, बच्चे का ग्रोथ रुक जाता है, और ये प्रोटीन की कमी से शारीरिक विकास रुक जाता है। तो प्रोटीन ऊर्जा कुपोषण का परिणाम है, प्रोटीन ऊर्जा कुपोषण का परिणाम है मरास्मस रोग, और वो रोग क्या है तो शारीरिक विकास का रुक जाना। और इस, ये सबसे बड़ा चीज़ याद ये रखना है कि प्रोटीन डेवलपमेंट में, नए सेल निर्माण में प्रोटीन महत्वपूर्ण है। तो प्रोटीन की कमी से शरीर का विकास रुक जाता है। तो शरीर का विकास मुख्य रूप से कब, तो बचपन में। तो अगर उसकी कमी, उसका कुपोषण होता है तो जो प्रॉपर जो ग्रोथ होना चाहिए वो नहीं हो पाता है। तो ये ए 40 का आंसर ए, 40 का आंसर ए। अब देखिएगा 41 नंबर, निम्नांकित में किस जगह गुरुत्वाकर्षण का मान सर्वाधिक होता है? कहाँ गुरुत्वाकर्षण का मान सर्वाधिक होता है? देखिए ये गुरुत्वाकर्षण का मान सर्वाधिक, एक चीज आप जान लें, उसके बाद हम लोग ऑप्शन को देखेंगे। ये इस तरह का क्वेश्चन हमेशा रहेगा कि गुरुत्वाकर्षण का मान, तो ये अर्थ अगर हम करते हैं अर्थ, तो अर्थ के यानी समुद्र तल से या धरातल से जैसे जैसे हम ऊपर जाएंगे गुरुत्वाकर्षण का मान क्या होगा, कम होता जाएगा, और किसी वस्तु की भार भी कम होती जाएगी धरातल से दूर जाने पर। और धरातल से अंदर भी अर्थ के सेंटर की तरफ भी आएंगे तो किसी वस्तु का भार कम होता जाएगा, गुरुत्वाकर्षण का मान कम होता जाएगा। और धरातल से अंदर भी जाने पर और धरातल से ऊपर भी जाने पर। क्वेश्चन क्या है वो हम बाद में देख रहे हैं, पहले आप जान लीजिए गुरुत्वाकर्षण का यानी किसी भी वस्तु का भार पृथ्वी के धरातल से ऊपर जाने पर भी कम होगा और धरातल से नीचे यानी पृथ्वी के अंदर केंद्र की तरफ जाने पर भी कम होगा। ऊपर जाने पर कम होता है क्योंकि दूरी बढ़ते जाता है और अंदर में मास काम करेगा क्योंकि जैसे ही अंदर आएगा कोई वस्तु तो इतना ऊपर वाला चीज उसके लिए नहीं रहेगा, क्योंकि आप जानते हैं कि एफ जो यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन जो न्यूटन का है, directly proportional to M one M two और M one M two mass of bodies और F inversely proportional to one by R square, और यहाँ आर है दो पिंडों के बीच की दूरी का स्क्वायर। तो दूरी बढ़ेगा तो मान कम होगा, दूरी घटेगी तो मान, लेकिन वहां पर मास स्थिर रहना चाहिए दोनों का।
और मास पे भी डिपेंड कर रहा है। तो यहाँ पर अंदर आने पर किसी वस्तु का भार कम होता है, उसमें मास का बात होता है, और ऊपर जाने पर किसी वस्तु का भार कम होता है, उसमें दूरी का बात होता है, तो उसमें गुरुत्वाकर्षण बल वाला ही बात होगा। अब यहां पर है कि पृथ्वी के धरातल पर भी तो सर्वाधिक कहां, तीन कंडीशन में, धरातल से ऊपर और धरातल के अंदर, इन तीन कंडीशन में, और धरातल पर तीन कंडीशन, धरातल पर, धरातल से ऊपर और धरातल के अंदर, ये तीन कंडीशन में सर्वाधिक भार या सर्वाधिक गुरुत्वाकर्षण कहां होगा, धरातल पर। लेकिन धरातल पर भी सभी जगह समान नहीं है, धरातल पर भी सभी जगह गुरुत्वाकर्षण का मान समान नहीं है। इसका कारण क्या है? इसका कारण यह है कि पृथ्वी का जो विषुवत रेखा के सामने, यानी पृथ्वी पूरी तरह से स्फेयर नहीं है, गोल गोला नहीं है। पृथ्वी ये जो इसका डिस्टेंस है यहां पर ये ज्यादा है और ये डिस्टेंस कम है, यानी ये फिगर ये ज्यादा है, तो केंद्र से यहां दूरी ज्यादा पड़ता है, यहां दूरी कम पड़ता है। तो सबसे कम जो गुरुत्वाकर्षण होगा वो विषुवत रेखा पर, धरातल पर ही अगर बात हो रहा है तो विषुवत रेखा पर, और सबसे अधिक कहां होगा, ध्रुव के पास, चाहे वो उत्तरी ध्रुव हो या दक्षिणी ध्रुव हो। तो यहां पर है <clears throat> निम्नांकित में किस स्थान पर जी का मान सर्वाधिक होगा, तो अब ध्रुव पर होगा, तो ध्रुव पर अंटार्कटिक के कैंप में, अंटार्कटिका, तो आप जानते हो दो आइस कैप, इधर बोलते हो आर्कटिक और इधर बोलते हो अंटार्कटिक, साढ़े छियासठ से नब्बे, साढ़े छियासठ से नब्बे साउथ हेमिस्फीयर में, तो अंटार्कटिका में यहां पर, तो इसलिए ये इस ऑप्शन के हिसाब से आप कहेंगे ये जो ऊंचाई है उससे ज्यादा कारगर, यानी ज्यादा कहां पर, धरातल पर सभी जगह समान नहीं होगा, विषुवत रेखा पर गुरुत्वाकर्षण का मान सबसे कम और ध्रुवों पर सबसे अधिक। अब है कि ध्रुव, तो ध्रुव में आपको अंटार्कटिका भी आएगा, आर्कटिक भी आएगा ध्रुवीय क्षेत्र में, तो ऑप्शन इसका हो जाएगा डी, इकतालीस का ऑप्शन आंसर हो जाएगा डी, इकतालीस का ऑप्शन आंसर होगा डी, इकतालीस का डी। शायद आप समझे होंगे, मैं फिर से एक बार बात कर रहा हूं कि पृथ्वी के धरातल से ऊपर जाने पर किसी वस्तु का भार कम होगा, यानी गुरुत्वाकर्षण के कारण ही ऊपर जाने पर, और पृथ्वी के धरातल से अंदर केंद्र की तरफ आने पर भी किसी वस्तु का भार कम होगा।
यानी इन तीन कंडीशन में, पृथ्वी के धरातल के अंदर, धरातल के ऊपर और धरातल पर, सर्वाधिक कहाँ होगा? धरातल पर। दूसरी बात, धरातल पर भी गुरुत्वाकर्षण सभी जगह बराबर नहीं होगा, क्योंकि पृथ्वी पूरी तरह से स्फेयर नहीं है, चिपटी हुई है। तो जब थोड़ी चिपटी है तो उसका जो क्षैतिज ये जो त्रिज्या होगा वो ज़्यादा और ये कम है, ध्रुवीय त्रिज्या कम है। यानी तो ध्रुवीय त्रिज्या जहाँ कम है वहाँ ज़्यादा बल लगेगा, जहाँ ज़्यादा जहाँ दूरी ज़्यादा है वहाँ कम बल लगेगा। इसलिए भूमध्य रेखा विषुवत रेखा के पर के पर जो धरातल होगा वहाँ कम, और ध्रुवीय ध्रुव के पास जो धरातल है वहाँ अधिक। तो गुरुत्वाकर्षण सबसे अधिक कहाँ? तो धरातल की स्थिति में अगर हम बात करें तो, तो कहाँ? तो ध्रुवीय क्षेत्र में या ध्रुव पर। तो दोनों ध्रुव, या तो उत्तरी ध्रुव या दक्षिणी ध्रुव। उत्तरी ध्रुवीय क्षेत्र को आर्कटिक क्षेत्र कहते हैं, दक्षिणी ध्रुवीय क्षेत्र को अंटार्कटिक क्षेत्र कहते हैं। तो अंटार्कटिक कैंप में इसी कॉन्सेप्ट पर यह क्वेश्चन पूछा हुआ है, इसलिए इसका आंसर डी करना ज्यादा सही होगा, डी होगा, यानी अंटार्कटिक के कैंप में। अब 42 नंबर क्वेश्चन, शरीर के किस अंग की खराबी से मधुमेह रोग का प्रकोप होता है? मधुमेह डायबिटीज। तो डायबिटीज क्या होता है? इंसुलिन कम सेक्रेट होता है, इंसुलिन कम, इंसुलिन कम बनने से डायबिटीज होता है, ठीक है। यानी इंसुलिन के कम बनने से डायबिटीज होता है, और इंसुलिन अगर अधिक स्राव होगा तो हाइपोग्लाइसीमिया होगा। तो <clears throat> मधुमेह इंसुलिन के कम बनने, तो ये इंसुलिन का सेक्रेशन कहाँ से होता है ये जान लें तो फिर हमारा आंसर है। तो इंसुलिन का सेक्रेशन कहाँ से होगा? तो पैंक्रियाज से, पैंक्रियाज से यानी अग्न्याशय से। और ये जो अग्न्याशय है वो मानव शरीर की जो ग्लैंड्स हैं उसमें दूसरी सबसे बड़ी है। सबसे बड़ी में आप आते हैं तो लीवर आता है, फिर यहाँ पर आकर के पेंक्रियाज दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि। तो पेंक्रियाज से इंसुलिन सेक्रेट होता है और इंसुलिन के सेक्रेशन के डिसऑर्डरेंस से रोग होगा, और उसमें अगर कम सेक्रेट कर रहा है तो डायबिटीज ये मधुमेह हो गया, और ज़्यादा अगर सेक्रेट कर रहा है तो हाइपोग्लाइसीमिया होगा। यानी इंसुलिन प्रॉपर वे में इंसुलिन का स्राव सेक्रेशन होना चाहिए। तो इंसुलिन का सेक्रेशन कहाँ से, इंसुलिन कहाँ से सेक्रेट करता है, कहाँ से उसका स्राव होता है? तो पेनक्रियाज से। तो यहाँ क्वेश्चन है शरीर के किस अंग की खराबी से मधुमेह रोग का प्रकोप होता है? तो बी कीजिए, पेनक्रियाज या अग्न्याशय, तो 42 का बी, 42 का आंसर बी। अब आइए 43 नंबर क्वेश्चन, इबोला क्या है? इबोला एक वायरस है और उसके कारण अफ्रीका महादेश में इबोला वायरस और जिसे रोग हुआ था, तो इबोला वायरस अफ्रीका का, और इबोला क्या है? वायरस है। यहाँ पूछा इबोला क्या है, तो वायरस है, तो 43 का ए। अब 44 नंबर क्वेश्चन, 43 का ए, ऑप्शन में बोलता जा रहा हूं, कोई जरूरी नहीं लिखना। चौवालीस नंबर क्वेश्चन, घेंघा रोग आयोडीन की कमी से होता है, यह निम्न में किस क्षेत्र में व्याप्त होता है? घेंघा रोग तो आयोडीन, तो आयोडीन आप जान रहे हैं समुद्री पानी में तो आयोडीन रहेगा ही, तो यहाँ पर घेघा रोग आयोडीन की कमी से होता है, यह निम्न में से किस क्षेत्र में ज्यादा व्याप्त होता है? तो पहाड़ी क्षेत्र में, पहाड़ी क्षेत्र में आयोडीन की कमी, तो पहाड़ी क्षेत्र में, तो घेघा रोग आयोडीन की कमी से होता है। निम्न में से किस क्षेत्र में ज्यादा व्याप्त होता है, संभावना ज्यादा, तो पहाड़ी क्षेत्र में, तो बी, चौवालीस का बी, चौवालीस का बी। और पैंतालीस, विटामिन ए मुख्यतः कहाँ संग्रहित होता है? हमारे शरीर में विटामिन ए कहाँ स्टोर होता है? तो लीवर में। विटामिन ए का स्टोरेज कहाँ होगा, विटामिन ए का संग्रहण कहाँ होगा? लीवर में। और लीवर जानते हैं मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, सबसे लार्जेस्ट ग्लैंड है, और लीवर से पीत का स्राव होगा। तो लीवर यानी यहाँ विटामिन ए कहाँ संग्रहित होता है, तो आंसर हो जाएगा डी, 45 का आंसर डी। अब 46 नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, मादा क्यूलेक्स मच्छर निम्नांकित में किस रोग की वाहक है? मादा क्यूलेक्स मच्छर निम्नांकित में किस रोग की वाहक है? तो ये फाइलेरिया, मादा क्यूलेक्स फाइलेरिया, और ये ब्रैंकोफाइट कृमि से फाइलेरिया होता है, लेकिन उस ब्रैंकोफाइट कृमि से इस रोग का जो मैसेंजर हो जाता है वो कौन होता है? आ, मादा क्यूलेक्स मच्छर। मादा क्यूलेक्स मच्छर इसका वाहक होता है, और वो किस तक, अगर किसी को काटा तो फिर ये कहाँ जाएगा? मानव शरीर में। तो इसका वाहक, इसका मैसेंजर कौन होता है आ, फाइलेरिया का? तो ये होता है मादा क्यूलेक्स मच्छर। और ये फाइलेरिया किससे होता है? तो ब्रैंकोफाइट कृमि से, ब्रैंकोफाइट कृमि से फाइलेरिया होता है, और इसका मैसेंजर हो जाता है मादा क्यूलेक्स मॉस्किटो मच्छर। तो 46 का आंसर बी। अब 47 नंबर, समदाब रेखाएं निम्नांकित में किसको प्रदर्शित करती हैं? तो समान वायुमंडलीय दाब, अगर मैप पर समान वायुमंडलीय दाब वाले स्थानों को एक रेखा से मिलाया जाए तो उस रेखा को समदाब रेखा कहेंगे, और अगर समान ताप को मिलाए तो समताप रेखा होगा, समान वर्षा वाला क्षेत्र को मिलाने वाली रेखा हो तो समवर्षा रेखा होगा। तो समदाब रेखाएं निम्नांकित में किसको प्रदर्शित करेंगे? समान वायुमंडलीय दाब वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा को समदाब रेखा। तो सैंतालीस का आंसर डी। अब 48 नंबर, निम्न में से कौन सी नदी कच्छ के रण में समाहित होती है, यानी कच्छ के रण में जाकर के वो समाहित होती है, खत्म होती है, वो कौन सी नदी है? तो ये नदी लूनी नदी है। लूनी नदी जो राजस्थान के अजमेर क्षेत्र से निकलती है और गुजरात के रण ऑफ कच्छ में आकर के समाप्त होती है। तो लूनी नदी, लूनी नदी बहुत छोटी नदी है, राजस्थान के अजमेर क्षेत्र से निकल के गुजरात के रण ऑफ कच्छ में समाप्त होती है। तो ये तो खैर या तो आप याद करें या फिर जितने रिवर्स हैं, मुख्य मुख्य रिवर्स, उनका डायरेक्शन देखना होगा, उनका उद्गम देखना होगा, कैसे कैसे बात है। ये थोड़ा सा ड्रेनेज पे काम करना होता है, ड्रेनेज सिस्टम यानी नदी तंत्र हमारा कैसे कैसे है, कौन सी नदी का बहाव किधर है, क्या डायरेक्शन, ये थोड़ा देखना होता है। तो लूनी नदी, तो 48 का आंसर बी हो गया। और 49 नंबर क्वेश्चन है, थायराइड ग्रंथि का स्थान कहाँ है? थायराइड बढ़ना, तो ये थायराइड ग्रंथि का स्थान कहाँ है? तो थायराइड ग्रंथि गला में होता है। थायराइड ग्रंथि कहाँ होगा? गला में। तो 49 का बी, थायराइड ग्रंथि, थायराइड ग्लैंड कहाँ? तो गला में, तो 49 का बी। अब है 50 नंबर क्वेश्चन, क्योंकि इस सब में कुछ खास डिस्कशन नहीं दिख रहा है। साधारण नमक का रासायनिक नाम क्या है? तो सोडियम क्लोराइड। सोडियम क्लोराइड, साधारण नमक का रासायनिक नाम क्या है? जो सॉल्ट हम लोग यूज करते हैं उसका रासायनिक नाम क्या है? Sodium chloride. तारों का रंग निम्न में से किस पर निर्भर करता है? तारों का रंग निम्न में से किस पर निर्भर करता है? तो तारों का रंग तापमान पर निर्भर करेगा। और जब ज्यादा तापमान हो जाएगा तो ऐसे तारा का रंग अगर लाल है, सफेद है, नीला है, ये भी क्वेश्चन हो सकता है कि तारा का रंग अगर नीला है तो तापमान कम है, ज्यादा है, इस तरह से। तो जब तापमान बढ़ते जाएगा तो तारा का रंग, किसी स्टार का रंग लाल होगा, लाल से सफेद होगा और उसके बाद नीला होगा। तो नीला जब रंग होता है, जब बहुत ज़्यादा तारा का तापमान हो तो उसका रंग नीला होगा, उससे कम होगा तो रंग सफ़ेद होगा, उससे कम होगा तो लाल होगा। ठीक है, तो तारा, तारों का रंग या किसी तारा का रंग किस चीज़ पर निर्भर करता है? दबाव पर, उसकी उम्र पर, सौरमंडल से उसकी दूरी पर। तो सौरमंडल से दूरी क्या, सौरमंडल ऐसा कुछ तो ये तो ऑप्शन ही कुछ मायने नहीं रख रहा है। तारों का रंग मुख्य रूप से किस पे डिपेंड करेगा? तापमान पर। तो इक्यावन का ए होगा। देखिए सौर मंडल से उनकी दूरी पर, तो सौर मंडल से दूरी, तो सौर मंडल हमारा सूर्य भी तो तारा है, तो उससे दूरी से उसके रंग का कुछ डायरेक्ट रिलेशन नहीं है। ये हो सकता है कि आपको कैसा दिख रहा है वो अलग बात है, लेकिन आपसे क्वेश्चन है, सीधे आप याद रखिए कि तारा का जो कलर होता है, स्टार का जो कलर होता है, वो उसके टेम्परेचर पर डिपेंड करेगा। एक एडिशनल चीज हम ये बता रहे हैं कि साहब अगर क्वेश्चन ऐसा पूछा हुआ है कि लाल, सफेद, नीला, अगर तीन रंग का तीन तारा है, तीन स्टार है, तीनों का रंग अलग अलग है, एक का लाल है, एक का सफेद है, एक का नीला है, ऐसा क्वेश्चन फ्रेम होता है। तो इसमें सबसे अधिक तापमान किसका है, किस रंग के तारा का, इसका तो किसका होगा, नीला का। तो लाल सफेद नीला, लाल सफेद नीला, ये क्रम होगा। जब ज्यादा तापमान होगा तो नीला, उससे कम तो सफेद, उससे कम तापमान रहेगा तो रंग रहेगा लाल। तो तारों का रंग किस पर निर्भर करेगा, ए उनके तापमान पर। और बावन नंबर क्वेश्चन, इक्यावन का आंसर ए हो गया। बावन नंबर क्वेश्चन है, डॉक्टर नॉर्मन ई बोरलॉग किस देश से थे? तो ये मेक्सिको से थे, ठीक है। और खास करके कृषि वैज्ञानिक के रूप में इनको जाना जाता है कृषि के क्षेत्र में, और उनका प्रभाव एक तरह से ग्रीन रिवॉल्यूशन में रहा। और भारत में ग्रीन रिवॉल्यूशन का जनक अगर हम लोग कहें, भारत में ग्रीन रिवॉल्यूशन जो भारतीय हुए वो M S Swaminathan, M S Swaminathan. लेकिन ग्रीन रिवॉल्यूशन के जनक के रूप में डॉक्टर नॉर्मन ई बोरलॉग का नाम भी है, और ये शुरू में उनका, और ये मैक्सिको के थे, मैक्सिको। अब मैक्सिको कहाँ है, मैक्सिको कहाँ है? तो उत्तरी अमेरिका महादेश, उत्तरी अमेरिका महादेश में मैक्सिको है, नीचे में है मैक्सिको। तो मैक्सिको की खाड़ी भी देख रहे हैं, अटलांटिक ओशियन इधर, इधर पैसिफिक। तो मैक्सिको कहाँ है? नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट में, उत्तर अमेरिका, उत्तरी अमेरिका महादेश में। तो मैक्सिको और doctor E, doctor Norman E Borlaug Mexico से थे। नेक्स्ट क्वेश्चन यानी बावन का आंसर बी हो गया। अब तिरपन नंबर क्वेश्चन है, आयोडीन टेस्ट का प्रयोग किसकी उपस्थिति जांचने के लिए होता है? आयोडीन का टेस्ट, ये बॉडी में भी किसी का आयोडीन का टेस्ट, आयोडीन का टेस्ट क्या जांचने के लिए हो रहा है? तो कार्बोहाइड्रेट का लेवल आपके बॉडी में क्या है, तो कार्बोहाइड्रेट की जांच के लिए आयोडीन का टेस्ट होता है। तो कार्बोहाइड्रेट की उपस्थिति की जांच के लिए आयोडीन टेस्ट होता है। तो आयोडीन टेस्ट कार्बोहाइड्रेट की उपस्थिति की जांच के लिए। नेक्स्ट यानी तिरपन का आंसर हो गया डी, तिरपन का आंसर हो गया डी। और चौवन नंबर क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद छुआछूत उन्मूलन से संबंधित है? तो इसका आंसर तो पहले आप जानते भी होंगे, इस, क्योंकि बहुत बार रिपीटेड क्वेश्चन है। इसका होगा आर्टिकल सत्रह। आर्टिकल सत्रह द्वारा भारतीय संविधान के अनुच्छेद सत्रह द्वारा छुआछूत के अंत की घोषणा की गई। अब देखिए आर्टिकल सत्रह कहाँ है। भारतीय संविधान में जो छह मौलिक अधिकार संविधान में है, या संविधान द्वारा प्रत्येक नागरिक को जो छह मौलिक अधिकार प्रदत्त है, उसमें पहला मौलिक अधिकार है राइट टू इक्वालिटी। और राइट टू इक्वालिटी का यानी समता के मौलिक अधिकार का अनुच्छेदीय विस्तार आर्टिकल रेंज है 14 से 18, और 14 से 18 का जो समता का हमारा अधिकार है 14 से 18, उसमें आर्टिकल 17 के द्वारा छुआछूत का अंत किया गया, आर्टिकल 18 के द्वारा उपाधियों का अंत किया गया है। तो समता का मौलिक अधिकार और उसका अनुच्छेदीय विस्तार 14 से 18। तो ये भी आपसे क्वेश्चन हो सकता है कि छुआछूत का अंत करना ये किस अधिकार को स्थापित करने के उद्देश्य से, तो समता के अधिकार। या उपाधियों का अंत जो आर्टिकल 18 से, वो किस अधिकार की स्थापना के उद्देश्य से, तो आप बोलिएगा समता के अधिकार। तो आर्टिकल 14 से 18 समता का मौलिक अधिकार या समता का अधिकार, ठीक है। फिर आर्टिकल 19 से 22 जाइएगा तो स्वतंत्रता का अधिकार, 23-24 जाइएगा तो शोषण के विरुद्ध अधिकार, 25 से 28 जाइएगा तो धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, 29-30 जाइएगा तो उनतीस तीस जाइएगा तो शिक्षा और संस्कृति का अधिकार, बत्तीस जाइएगा तो संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो ये पूरा फंडामेंटल हम बात इसलिए कर रहे हैं कि मौलिक अधिकार से संबंधित क्वेश्चन की संभावना और मौलिक अधिकार से रिलेटेड एक एक आर्टिकल पर ध्यान दे करके स्थिति ठीक कर लीजिए, क्योंकि वहां से क्वेश्चन रहता है। तो यहाँ पर जैसे क्वेश्चन पूछा, ये तो एकदम आर्टिकल पर हुआ कि छुआछूत का अंत किस आर्टिकल से, तो आर्टिकल 17 से किया गया है। ये भी क्वेश्चन हो सकता है कि छुआछूत का अंत ये किस मौलिक अधिकार के अंतर्गत आता है, तो समता के मौलिक अधिकार, राइट टू इक्वालिटी के अंतर्गत, ठीक है। तो चौवन का सी। अब पचपन नंबर क्वेश्चन है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम क्या है? प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम क्या है? तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का पहले केमिकल फार्मूला क्या है, तो C A S O four whole twice two H two O, C A S O four whole twice two H two O, C A S O four whole twice two H two O. कहीं कहीं जानते हैं, कहीं कहीं क्या करता है, कभी कभी फार्मूला इसी को दूसरे तरीके से भी लिख देता है। सी एस ओ फोर जो होल ट्वाइस टू है इसको क्या कर देगा, C A S O four, C A S O four बस इतना ही छोड़ देगा और हाफ एच टू ओ। तो ये भी होगा प्लास्टर ऑफ पेरिस का, प्लास्टर ऑफ पेरिस का ये दोनों केमिकल दोनों रूप से ये लिखा जा सकता है। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस, तो अब इसको क्या पढ़ेंगे, तो ऑप्शन में calcium sulphate hydrate, calcium sulphate hydrate, तो ये ऑप्शन आपका हो गया सी, कैल्शियम सल्फेट हाइड्रेट, तो ये ऑप्शन हो गया सी। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम क्या है ये पूछ रहा है, तो उसका आंसर सी हो गया, कैल्शियम सल्फेट हाइड्रेट। और इसका केमिकल फार्मूला, केमिकल फार्मूला पर देखिए क्योंकि ये पूछता भी है कि इसका केमिकल फार्मूला क्या है, तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का केमिकल फार्मूला और केमिकल नेम, ये दोनों आप याद रखें। अब नेक्स्ट है छप्पन नंबर क्वेश्चन, यानी पचपन का आंसर हमारा सी हो गया। अब छप्पन नंबर क्वेश्चन है, निम्नांकित गौ प्रजातियों में कौन सी प्रजाति देसी नहीं है? गौ यानी गाय, गाय की कुछ प्रजातियां हैं, उसमें गाय की प्रजातियों को दिया गया है, कौन सा देसी नहीं है। <clears throat> तो हॉल्स्टीन फ्रिजियन दिया हुआ है ए में, बी में गिर, सी में रेड सिंधी और डी में थार पार्कर। देखिए ये सब गाय की जो नस्लें हैं बी सी डी में, यानी गिर, रेड, रेड सिंधी और थारपारकर, ये देश की ही है। ये जो है हॉल्स्टीन फ्रिजियन, ये भारत का नस्ल, भारत की गाय का नस्ल नहीं है। तो आंसर हो जाएगा छप्पन का ए, छप्पन का ए। अब यहां पर एक चीज और जान लो कि जैसे गिर, गिर कभी-कभी पूछता है कि गिर नस्ल की गाय मुख्य रूप से कहाँ की या कहाँ की मानी जाती है, भले वो दूसरे जगह पर हो, लेकिन गिर नस्ल की गाय का मुख्य क्षेत्र क्या माना जाता है, ऐसा क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो ये गुजरात महाराष्ट्र, उसमें भी ज्यादा इंफेसिस गुजरात पर। तो गिर नस्ल गुजरात, गिर नस्ल की गाय का मैंने मूल स्थान क्या माना जाएगा, गुजरात, गुजरात महाराष्ट्र, गिर नस्ल। एक नस्ल है रेड सिंधी, रेड सिंधी बेसिकली पाकिस्तान का जो सिंध क्षेत्र है वहां का वह नस्ल है गाय का, वहां उसका मूल नस्ल का, उस नस्ल का मूल स्थान सिंध क्षेत्र माना जाता है जो आज पाकिस्तान में। और रेड सिंधी इसलिए, या सिर्फ सिंधी नस्ल भी पूछेगा, सिंधी नस्ल किस पालतू पशु का है, ऐसा भी क्वेश्चन होता है, तो गाय का। और रेड सिंधी वो उसका सामान्य रूप से उसका रंग लाल होता है, लाल रंग की गाय होती है, उनका कलर लाल होता है, तो रेड सिंधी बोला जाता है। ये काफ़ी दूध देने की क्षमता इनमें होती है। और थरपारकर ये भारत का विभिन्न क्षेत्रों में मिलता है। इसके अलावा भी गायों की कुछ नस्लें हमारे यहाँ हैं, जिसमें साहिवाल है, राठी है, हरियाणवी नस्ल है। तो साहिवाल, साहिवाल नस्ल से भी क्वेश्चन पूछा है कि ये साहिवाल नस्ल किस पशु का, तो साहिवाल नस्ल किसका है, गाय का। और साहिवाल नस्ल कहाँ पर मिलता है, तो ये मुख्य रूप से उत्तर भारत में। उसी तरह से राठी नस्ल किस पशु का है, तो वो भी गाय का है। और राठी नस्ल की गाय कहाँ मिलती है मुख्य रूप से, या उनका मूल क्षेत्र कहाँ, तो राजस्थान। और हरियाणा, हरियाणी नस्ल का गाय तो वो हरियाणा क्षेत्र। तो इस तरह से पशु का खास करके गाय के नस्ल से क्वेश्चन रहता है। उसी तरह से भेड़ के नस्ल से रहता है, तो खास करके गाय के नस्ल का जो अभी क्वेश्चन पूछा गया वो आप देखेंगे। तो इसमें क्वेश्चन हम लोग फिर से एक बार देख रहे हैं, निम्नांकित में गाय प्रजाति यानी गौ प्रजाति में कौन सी प्रजाति देसी नहीं है, तो हॉल्स्टीन फ्रिजियन, हॉल्स्टीन फ्रिजियन छप्पन का आंसर ए, छप्पन का आंसर ए। और बाकी कुछ गाय की नस्लों का नाम हमने लिया, उस पर ध्यान दीजिएगा। गिर राजस्थान का, रेड सिंधी, सिंध एरिया पाकिस्तान का मूल रूप से। थरपारकर भारत के विभिन्न क्षेत्रों में मिलते हैं, थरपारकर भी लेकिन गाय का ही एक नस्ल है। और फिर हमने बताया शाहीवाल, साहीवाल उत्तर भारत में। फिर हमने बताया एक आपको नस्ल राठी, जो राजस्थान क्षेत्र में, राठी राजस्थान क्षेत्र में। और हरियाणी नस्ल की गाय तो हरियाणा क्षेत्र की मूल रूप से वहाँ की इनकी शुरुआत उत्पत्ति ये माना जा सकता है। अब देखिए संतावन नंबर क्वेश्चन है, बिहार पंचायती राज अधिनियम में ग्राम पंचायत की अवधि पांच वर्ष निर्धारित है, इसकी गणना कब से? तो इसकी गणना पंचायत की पहली बैठक से होती है, चुनाव से नहीं, पंचायत की पहली बैठक से इसकी पांच वर्ष की गणना होती है, तय की जाती है। तो संतावन का आंसर बी हो गया। अंठावन नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर अंठावन, ये क्वेश्चन थोड़ा सा लेवल का है, राज्यसभा के संदर्भ में निम्नांकित में कौन सा कथन सही है? ये क्वेश्चन है कि यानी संतावन के आंसर बी हो गया। अंठावन नंबर क्वेश्चन हम लोग देख रहे हैं, राज्यसभा के संदर्भ में, राज्यसभा संसद का दो सदन है, लोकसभा राज्यसभा। अब हम लोग का ये क्वेश्चन है, राज्यसभा के संदर्भ में निम्नांकित में कौन सा कथन सही है? पहला है मंत्रिपरिषद राज्यसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, ये गलत है। मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। मैं यहाँ क्लियर कर दूं कि लोकसभा में जिसकी बहुमत होगी, जिस पार्टी या पार्टी गठबंधन की बहुमत होगी, उसी की मंत्रिपरिषद होगी। अगर उस पार्टी या पार्टी गठबंधन की बहुमत अगर लोकसभा में समाप्त तो मंत्रिपरिषद समाप्त या भंग हो जाए, मंत्रिपरिषद समाप्त हो जाएगी। तो किसी भी पार्टी को अपना मंत्रिपरिषद बनाए रखने का या मंत्रिपरिषद उसका एग्जिस्ट कर रहा है, उसका life life of the council of ministers किस पे डिपेंड कर रहा है? मेजोरिटी इन लोकसभा। तो ये गलत है। राज्यसभा के संदर्भ में निम्नांकित में कौन सा कथन सही है? तो ए जो है कि राज्यसभा राज्य मंत्रिपरिषद राज्यसभा के प्रति उत्तरदायी होता है, ये गलत हुआ। बी है विश्वास मत राज्यसभा में लाया जाता है, नहीं विश्वास मत लोकसभा में लाया जाता है। किसके प्रति विश्वास मत? यानी जो पार्टी विश्वास में कि हमें मेजोरिटी है ये बताने के लिए, तो मेजोरिटी की जरूरत कहाँ दिख रही है सरकार बनाने के लिए? लोकसभा में ना, तो विश्वास मत लोकसभा में। तीसरा है राज्य सूची के किसी विषय पर संसद कानून बना सकती है अगर राज्यसभा के दो तिहाई बहुमत से पारित करे, राज्यसभा दो तिहाई बहुमत से पारित करे कि राज्य सूची का संदर्भगत विषय राष्ट्रीय महत्व का हो गया है। चलिए ठीक है, यही आंसर सही है और इस पर मैं कुछ बात करूंगा। डी है धन विधेयक राज्यसभा में लाया जाता है, नहीं धन विधेयक की शुरुआत लोकसभा से होता है। धन विधेयक मनी बिल की शुरुआत लोकसभा से। मनी बिल का डेफिनेशन आर्टिकल 110 में और मनी बिल से संबंधित प्रक्रिया आर्टिकल 109 में, थोड़ा उल्टा दिखता है, डेफिनेशन 110 में, प्रक्रिया 109 में।
अब ये इस क्वेश्चन का कि राज्यसभा के संदर्भ में निम्नांकित में कौन सही है, तो ऑप्शन सी सही है। और ये ऑप्शन सी में क्या कहा गया है इस पे हम लोग बात करें। देखिए, लोकसभा को कुछ बातों में लोकसभा को अधिक अधिकार दिखता है राज्यसभा के मामले में, खास करके आप धन विधेयक के मामले में देखिए। धन विधेयक की शुरुआत होगी लोकसभा से। धन विधेयक पर लोकसभा की जो राय हुई वही अंतिम होता है। राज्यसभा को उस पर बहुत कुछ नहीं होता है, ज़्यादा से ज़्यादा चौदह दिन अपने पास रख सकता है। चौदह दिन के अंदर अगर कोई उसमें सुझाव देता है तो मानना न मानना लोकसभा के ऊपर निर्भर करेगा। तो वहाँ पर आप देख रहे हैं कि लोकसभा ज़्यादा, लोकसभा को इस मामले में, धन विधेयक के मामले में ज़्यादा अधिकार है धन। और उसी तरह से शासन किसकी, मंत्रिपरिषद किसकी बनेगी, तो बहुमत कहाँ देखना है, लोकसभा में, ये भी बात हुआ। तो राज्यसभा को भी कुछ ऐसी बातें हैं जो राज्यसभा जो हमारा सेकेंड हाउस है संसद का, द्वितीय सदन है, उच्च सदन है, राज्यसभा को भी कुछ बातें हैं जो राज्यसभा के पास दिखती हैं। उसमें एक ये है, भारत में शासन से संबंधित विषयों को तीन सूचियों में रखा गया है, केंद्रीय सूची, प्रांतीय सूची और समवर्ती सूची। तो केंद्रीय सूची पर नियम तो बनाने का अधिकार संसद को, प्रांतीय सूची या राज्य सूची पर नियम बनाने का अधिकार प्रत्येक राज्य के विधानमंडल को, विधायिका को है, और समवर्ती सूची पर दोनों को। अब राज्यसभा को एक ये अधिकार है कि राज्य सूची के भी किसी विषय पर राष्ट्रहित में यदि यूनिफॉर्म लॉ की जरूरत है राष्ट्रहित में, राज्य, क्योंकि राज्य सूची के अलग अलग, राज्य सूची के विषय पर अलग अलग राज्यों का नियम अलग अलग होगा, लेकिन राज्यसभा को यह प्रतीत हो रहा है कि राज्य सूची के किसी विषय पर पूरे देश में एक समान नियम होना चाहिए, तो इस तरह का प्रस्ताव सबसे पहले कहाँ आएगा, राज्यसभा में। और राज्यसभा से अगर ये पारित होता है, दो तिहाई बहुमत से अगर ये पारित हो जाता है कि राज्य सूची के इस विषय पर पूरे देश में एक समान नियम होना चाहिए और इसके लिए संसद को नियम बनाना होगा, तो ये अगर राज्यसभा दो तिहाई बहुमत से पारित कर देता है तो संसद को उस पर नियम बनाने का अधिकार मिल जाएगा। यानी राज्य सूची के विषय पर भी संसद को नियम बनाने का अधिकार मिले, इस प्रकार का पहला, इस प्रकार का विधेयक की, की शुरुआत कहाँ से होगी, राज्यसभा से, और राज्यसभा से पारित होने के बाद ही संसद को इस पर अधिकार मिलता है। तो ये राज्यसभा का स्पेशल बात होता है जो आर्टिकल 249 में, आर्टिकल 249, दो सौ उनचास में, तो अनुच्छेद दो सौ उनचास, यानी शॉर्ट में आप ये याद कीजिएगा कि अनुच्छेद दो सौ उनचास संसद को राज्य सूची के विषय पर भी नियम बनाने का अधिकार देता है, लेकिन इस तरह का प्रस्ताव सबसे पहले कहाँ आएगा, राज्यसभा में। ठीक इसी तरह से अखिल भारतीय सेवा सृजन, अखिल भारतीय सेवा सृजन, कोई नए अखिल भारतीय सेवा के सृजन, यानी कोई new all India service creation का अगर बिल होगा तो सबसे पहले कहाँ आएगा? राज्यसभा में, जो आर्टिकल 312 बोलता है। और अखिल भारतीय सेवा, वर्तमान में तीन सेवाएं, तीन सर्विस ऑल इंडिया सर्विस है, वो है आईएएस, आईपीएस और Indian forest service, Indian administrative service, Indian police service और इंडियन फॉरेस्ट सर्विस। तीन ही सर्विस जो है ऑल इंडिया सर्विस है। बाकी यूपीएससी से जो सर्विसेज आप देखते हैं, Indian custom and central excise, Indian revenue service, मैंने इनकम टैक्स, वो कस्टम एंड सेंट्रल एक्साइज भी इंडियन रेवेन्यू सर्विस ही होता है, तो revenue service direct tax, indirect tax, या फिर Indian railway account service, Indian account and audit service, ये सब सर्विस सेंट्रल सर्विसेज कहे जाते हैं। इवन इंडियन फॉरेन सर्विस भी केंद्रीय सेवा है, सेंट्रल सर्विस है। अखिल भारतीय सेवा ऑल इंडिया सर्विस तीन है, आईएएस, आईपीएस और इंडियन फॉरेस्ट सर्विस। एक इंडियन फॉरेन सर्विस भी होता है, फॉरेन सर्विस वो सेंट्रल सर्विस है। तो अब तीन के अलावा अगर कोई नया कोई ऑल इंडिया सर्विस क्रिएशन का अगर विधेयक हो तो सबसे पहले कहाँ आएगा? राज्यसभा में। तो राज्यसभा को दो पावर स्पेशल रूप से है जो लोकसभा से, यानी दो तरह का ये दो प्रस्ताव राज्य सूची के विषय पर राष्ट्रहित में नियम बनाने के लिए अगर कोई प्रस्ताव आ रहा है तो पहले कहाँ? राज्यसभा में। अखिल भारतीय सेवा सृजन का कोई नए अखिल भारतीय सेवा सृजन का अगर कोई विधेयक है तो वो पहले राज्यसभा में, ये याद रखेंगे। अब देखिएगा क्वेश्चन नंबर उनसठ, उनसठ, फिफ्टी नाइन, राष्ट्रीय प्रतीकों के संबंध में नीचे दिए गए कथनों में कौन सा कथन सही नहीं है? भारत के राष्ट्रीय ध्वज की चौड़ाई और लंबाई का अनुपात दो तीन है, एकदम सही है। राष्ट्रीय झंडे के चक्र में आरों की मैंने वो चौबीस तिलियां होती हैं, ये भी सही है। राष्ट्रीय प्रतीक लौरिया नंदनगढ़ के, जो चंपारण, लौरिया नंदनगढ़ के सिंह शीर्ष से लिया गया है राष्ट्रीय प्रतीक, ये गलत है। ये राष्ट्रीय प्रतीक जो हम लोग लिए हैं सारनाथ के स्तंभ से लिए, सारनाथ के स्तंभ से, तो ये गलत है। चौथा, राष्ट्रीय धुन बजाने का पूर्ण आधार, पूर्ण आधारिक अवधि क्या बावन सेकंड में राष्ट्रीय धुन, तो ये भी सही है। तो सी गलत है, वो लौरिया नंदनगढ़ का जो स्तंभ है उसका प्रतीक नहीं लिया गया राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में, वो लिया गया है सारनाथ में जो स्तंभ है अशोक का, उसका लिया गया है। तो राष्ट्रीय प्रतीक लौरिया नंदनगढ़ के सी स्पर्श लिया गया है, नहीं, ये सारनाथ से। सारनाथ कहाँ? तो वाराणसी के पास यूपी में अशोक का स्तंभ वहां पर भी। और सारनाथ को आप जानते हैं, सारनाथ ज्यादा इंपॉर्टेंट किस बात के लिए है? तो भगवान बुद्ध का प्रथम उपदेश सारनाथ में हुआ था। भगवान बुद्ध अपना पहला उपदेश सारनाथ में दिए थे। बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति बिहार के <clears throat> जो बौद्ध गया है वहां पर, लेकिन उन्होंने अपना प्रथम उपदेश अपने पांच पूर्व के ब्राह्मण मित्रों को कहाँ दिया था? सारनाथ में दिया था।
तो राष्ट्रीय लौरिया नंदनगढ़ के सिंह स्पर्श लिया, सिंह शीर्ष से लिया गया। ये सी वाला गलत है, ये सारनाथ वहां समझो, तो सारनाथ से, तो उनसठ का होगा आपका सी। अब साठ नंबर क्वेश्चन आइए, एक दल लोकसभा में विपक्षी दल होने का दावा करता है, उसके पास न्यूनतम कितने सांसद लोकसभा में होना चाहिए? तो लोकसभा में विपक्षी दल का दर्जा प्राप्त करने के लिए किसी पार्टी के पास कितना सांसद, कितना मेंबर ऑफ पार्लियामेंट यानी लोकसभा में, लोकसभा में उसके कितने सदस्य होने चाहिए। लोकसभा में ये क्वेश्चन है कि लोकसभा में विपक्ष, विपक्ष का पार्टी होने का दर्जा प्राप्त करने के लिए कितना सदस्य चाहिए? तो वो कुल सदस्य संख्या का दस प्रतिशत चाहिए। तो कुल सदस्य संख्या पाँच सौ पैंतालीस है, पाँच सौ पैंतालीस का दस प्रतिशत या दसवां भाग चौवन दशमलव पाँच होगा, जो राउंड फिगर में पचपन। तो न्यूनतम पचपन सदस्य रहेगा तभी वो विपक्षी दल होने का दावा पेश कर सकता है। तो पचपन, साठ का आंसर हो जाएगा पचपन, यानी पचपन किस ऑप्शन पर है? ए पर। अब है इकसठ, water technology and environmental control conference का हाल ही में किस देश में आयोजन हुआ? तो ये इजराइल में हुआ, हाल ही में हुआ है ये water technology and environmental control conference Israel में। और ये इजराइल कहाँ है? इजराइल राजधानी जेरूसलम, इजराइल कहाँ है? तो एशिया में है। इजराइल कहाँ है? एशिया में, उसमें कंफ्यूज नहीं कीजिएगा, एशिया में, ठीक है। अब है यानी अब इजराइल, इसलिए हम बात कर दिए, कभी कभी क्वेश्चन पूछता है, मेडिटेरेनियन सी देखिएगा, वहां से यूरोप की स्थिति होगी, और इधर देखिएगा तो इजराइल है, इजराइल है, उधर बगल में जॉर्डन होगा, और इधर आइएगा तो इजिप्ट होगा जो अफ्रीका का हो गया, उधर भूमध्य सागर हो गया, भूमध्य सागर, इधर मिस्र, इजिप्ट, इधर इजराइल और इधर जॉर्डन। तो ये लोकेशन भी देखने की जरूरत होता है, कभी कोई क्वेश्चन इस तरह से रहेगा। नेक्स्ट है बासठ नंबर क्वेश्चन, 2020 में निर्धारित टोक्यो ओलंपिक में पुरुष हॉकी के पूल ए में निम्नांकित में किस देश को शामिल नहीं किया गया? तो जो इन्फॉर्मेशन है उसके अनुसार जर्मनी को इसमें शामिल नहीं किया गया। 2020 में टोक्यो में जो ओलंपिक पुरुष हॉकी में जर्मनी को शामिल नहीं किया गया है, ये सब उसमें है। तो बासठ का आंसर बी हो गया। और तीस तिरसठ नंबर क्वेश्चन है, N I I T, N I I T का नया प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? तो ये हो गया national, national institute of information technology. और national institute of information technology का नया प्रमुख किसे, माने चेयरपर्सन किसको नियुक्त किया गया है? तो के Kasturi Rangan. K Kasturi Rangan national information national institute of information technology के नए चेयरपर्सन नियुक्त किए गए हैं के कस्तूरी रंगन। तो तिरसठ का आंसर ए हुआ। और बासठ चौसठ नंबर क्वेश्चन, बाल अधिकार के क्षेत्र में काम करने वाले संगठन किड्स राइट, किड्स राइट एक संगठन है जो बाल अधिकार पर काम करता है, तो उसके द्वारा अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार निम्न में से किसे दिया गया है? प्रियंका चोपड़ा, कैलाश सत्यार्थी, जया भादुड़ी, ग्रेटा ग्रेटा थनबर्ग। ये ग्रेटा थनबर्ग को मिला गया मिला है, ये काफी बड़े पर्सनालिटी ग्रेटा थनबर्ग। और ग्रेटा थनबर्ग स्वीडन के हैं, ग्रेटा थनबर्ग स्वीडन के हैं और इनको 2019 में टाइम्स पर्सन ऑफ ईयर भी किया गया है, टाइम्स मैगजीन का टाइम्स पर्सन ऑफ ईयर भी ग्रेटा थनबर्ग को। ग्रेटा थनबर्ग के पास बहुत सा अवार्ड है, ये इन्वायरमेंट पर भी बहुत काम किए हैं, इन्वायरमेंट की रक्षा के लिए भी। तो बाल अधिकार क्षेत्र में काम करने वाले संगठन किड्स राइट द्वारा अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार किसको दिया गया है? तो ग्रेटा थनबर्ग। और ग्रेटा थनबर्ग किस देश से आते हैं? तो स्वीडन से। हाल ही में परीक्षित पृथ्वी दो की मारक क्षमता क्या है? तो 350 किलोमीटर। पृथ्वी दो की मारक क्षमता कितना है? 350 किलोमीटर। तो पैंसठ का आंसर होता है सी। और ये सेट हम लोग का यानी सामान्य जानकारी जो टेस्ट सीरीज फर्स्ट का है, सामान्य जानकारी के क्वेश्चन जो 36 से पैंसठ तक है वो कंप्लीट होता है। और दूसरे टेस्ट के सामान्य जानकारी के साथ फिर हम मिलेंगे। Thank you.